जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 9 मार्च और 10 मार्च 2021 के सिंह राशि फल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति कैसी होगी, किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। बस आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो चलिए अब हम जान लेते हैं इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में। तो 9 मार्च का जो दिन है ये मंगलवार का दिन है और इस ये एकादशी तिथि है। एकादशी तिथि जिसको विजया एकादशी के नाम से जाना जाता है, कृष्ण पक्ष की एकादशी है। जैसा कि नाम से प्रतीत होता है, विजय प्राप्त करने वाली, विजय दिलाने वाली एकादशी। इस दिन वरियान नाम का योग बनेगा और साथ में त्रिपुष्कर नाम का योग भी बनेगा, जो बहुत अच्छा योग माना जाता है। चंद्रमा की स्थिति मकर राशि में है, जहां पहले से शनि मौजूद हैं, गुरु मौजूद हैं और गुरु के साथ युति करके चंद्रमा गजकेसरी योग का निर्माण करेंगे। सूर्य कुंभ राशि में है। इस दिन का अभिजीत मुहूर्त है दोपहर दो बजकर आठ मिनट से बारह बजकर पाँच मिनट तक। 10 मार्च का दिन, ये बुधवार का दिन है और ये कृष्ण पक्ष की द्वादशी तिथि है। श्रवण नक्षत्र रहेगा, परिघ नाम का योग बनेगा। चंद्रमा मकर राशि में ही गजकेसरी योग बन रहा है और सूर्य कुंभ राशि में। इस दिन कोई अभिजीत मुहूर्त नहीं है। तो ये थी ग्रह नक्षत्रों की स्थिति। आप जानते हैं ये जो ग्रह नक्षत्रों की स्थिति है ये कैसे परिवर्तन आपके जीवन में लेकर आएगी। तो पहले तो देखिए, जो 9 मार्च का दिन है ये बड़ा इंपॉर्टेंट दिन है, तो इस दिन का लाभ आपको उठाना चाहिए क्योंकि ये कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि है, विजय एकादशी, और इस दिन का व्रत करना बहुत ही शुभ होता है। सभी कार्यों में जीत प्राप्त होती है। खासतौर से उन लोगों के लिए, उन लोगों को ये व्रत जरूर करना चाहिए जिनके कोई काम पूरे नहीं होते हैं, चलते चलते काम अटक जाते हैं, अच्छी आर्थिक स्थिति नहीं रहती है, कार्य में सफलता नहीं मिल पाती है। तो ऐसे लोगों को अगर ये विधि विधान से विजय एकादशी का व्रत करें, पूजा पाठ करें, भगवान विष्णु की पूजा करें, तो उनकी इच्छाएं पूरी हो सकती हैं और ये एकादशी शत्रुओं पर विजय भी दिलाती है। तो इसीलिए ये दिन इतना महत्वपूर्ण है, इतना इम्पोर्टेंट है। और जब योग बनते हैं ऐसे तो उन योगों का प्रभाव भी इस दिन को महत्वपूर्ण बना देता है। अब इस दिन आप देखिए सुबह या शाम के वक्त विजय एकादशी की कथा जरूर पढ़ें। आप सुबह को पढ़ सकते हैं या आप शाम को भी पढ़ सकते हैं। अब राशिफल के बारे में जानें तो गजकेसरी योग बन रहा है, त्रिपुष्कर योग बन रहा है। अब सिंह राशि के लोगों को इस दौरान पैसा कमाने की कोशिश में सफलता जरूर मिलेगी। यानी आप जो काम कर रहे हैं, जिन कामों से आप जुड़े हैं, आप नौकरी करते हैं, आप दुकानदारी करते हैं, आप किसी भी तरह का काम करते हैं, तो उसमें आपको सफलता प्राप्त जरूर होगी।
और इसके अलावा अगर आप किसी पार्ट टाइम काम को ढूँढने की तलाश कर रहे हैं, यानी ढूंढ रहे हैं आप, तो पार्ट टाइम काम भी आपको मिल सकता है। एक्स्ट्रा काम में किसी की मदद आपको प्राप्त हो सकती है। कुछ लोगों से अगर अनबन चल रही थी तो वो अनबन अब खत्म होने का योग आ चुका है। आपके किए गए प्रयास उस अनबन को भी खत्म करेंगे और आपके रिश्तों में मधुरता आएगी। एक काम आप ज़रूर करें, सबसे पहले आप जब किसी व्यक्ति से आप बात करते हैं या किसी ज़रूरी काम के लिए जाते हैं तो उनके नज़रिए को समझने की कोशिश करें। इससे आपको अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। और यदि आपको इन दिनों से कुछ समय से आपको अच्छी खबर का इंतज़ार था तो वो अच्छी खबर भी मिल सकती है। अब दाम्पत्य जीवन में थोड़ी सावधानी रखनी होगी। साथी का दिमाग गर्म रह सकता है, इसलिए आपको अपने व्यवहार में धैर्य बनाए रखना होगा। साथ में कोई डिमांड भी कर सकता है आपका जीवन साथी, जिसे पूरा करना मुश्किल होगा। तो यहाँ थोड़ी सी सावधानी ज़रूर रखनी होगी दाम्पत्य जीवन में। लव लाइफ आपकी ठीक ठाक रहेगी, नॉर्मल लव लाइफ रहेगी। अब 10 मार्च का जो दिन है तो गजकेसरी योग तो इस दिन भी बना हुआ है और ये आपके जीवन साथी के करियर को लेकर बड़ा अच्छा दिन रहने वाला है। अगर आपका जीवन साथी वर्किंग है, किसी भी तरह के काम को करता है, तो उनके लिए धन लाभ होने के ज़्यादा चांसेस बने हुए हैं। आपके रिश्ते बड़े मजबूत होंगे। मित्रों के साथ बात करते समय थोड़ी सावधानी रखें। मित्रों के साथ किसी बात को लेकर बहस हो सकती है, जिससे थोड़ी टेंशन, गर्मा गर्मी का माहौल हो सकता है। ऐसी स्थिति में क्रोध करने से बचना है, क्योंकि ज़्यादा क्रोध काम को बिगाड़ भी सकता है। तो आपको अपने गुस्से पर पूर्ण नियंत्रण रखना होगा। आप खुद को काफ़ी ऊर्जा से भरा हुआ फील करेंगे, ऊर्जावान रहेंगे और ऊर्जावान रहेंगे तो कामों पर भी ध्यान देंगे, लेकिन ऊर्जा को सही दिशा में लगाएं। दिन ओवरऑल दिन जो है वो ठीक ठाक आपका बीतने वाला है। कोई फैसला लेना चाहते हैं तो जल्दबाजी में ना लें, अच्छे से सोच समझ कर लें। और सभी समस्याओं का निवारण करना चाहते हैं तो आप सुबह को पक्षियों को दाला, दाना ज़रूर डालें, जो आपके दिन की जो समस्याएं होंगी उनका निवारण करते रहेंगे। साथ में अपने माता-पिता के दिल को जीतने की कोशिश भी करें। इस दौरान अगर ससुराल पक्ष आप जाते हैं या ससुराल पक्ष के किसी व्यक्ति से आपकी कुछ अनबन हो सकती है, तो उन लोगों से भी आपको थोड़ी सी सावधानी रखनी होगी। आपको रिश्तों की समझ है और रिश्तों को मजबूत कैसे बनाया जाता है इसकी भी समझ है, तो सूझबूझ दिखानी होगी, समझ दिखानी होगी, ताकि रिश्ते आपके बरकरार रहें, कोई उनमें परेशानी आपको देखने को ना मिले। तो इस चीज़ का आपको ज़्यादा ध्यान रखना होगा।
विद्यार्थियों की अगर बात करें तो विद्यार्थियों के लिए ठीक ठाक समय रहने वाला है। मेहनत ज़रूर ज़्यादा करनी पड़ सकती है, लेकिन अगर आप मेहनत करेंगे तो आपके लिए रिजल्ट की उम्मीदें भी ज़्यादा रह सकती हैं। अब एक होता है व्यक्ति के अंदर आत्मविश्वास है, आत्मविश्वास से काम करता है, लेकिन जब ये आत्मविश्वास ज़्यादा हो जाता है यानी अति आत्मविश्वास हो जाता है तो भारी पड़ सकता है। ओवर कॉन्फिडेंट जिसको बोलते हैं, उसमें व्यक्ति काम बिगाड़ देता है। तो ऐसे ही ओवर कॉन्फिडेंट होने से बचें, खुद के स्वभाव को नर्म रखें। अगर आप एक बॉस हैं अपने ऑफिस में, एक सीनियर पद पर बैठे हैं, तो अपने जो काम करने वाले आपके अधीनस्थ हैं उनके काम को सराहें, उनको सपोर्ट करें, तब आपको रिस्पेक्ट भी मिलेगी और आपकी जो पदवी है वो भी बढ़ेगी। इन चीज़ का ध्यान रखें। बिजनेस करने वाले लोगों के लिए समय है आपके लाभ का विस्तार करने का। और अगर आप शेयर मार्केट से जुड़े हैं या शेयर मार्केट से आप जुड़े हुए हैं, इन्वेस्ट करते हैं, तो आपके लिए लाभ की उम्मीदें बन रही हैं। अपनी नज़रों को मार्केट पे गड़ा कर रखें। पारिवारिक दाम्पत्य जीवन ठीक ठाक रहेगा। नव दंपतियों की बात की जाए तो नए मेहमान के आने का संकेत बन रहा है। संतान प्राप्ति का योग बन रहा है नव दंपतियों के यहाँ, तो खुश हो जाएं, खुशी मनाएं और ध्यान भी रखें। अपने आप को स्वस्थ रखने के लिए कुछ चीज़ें हैं जो आपको अपनानी चाहिए। योग, प्राणायाम जैसी इन चीज़ों को नियमित तौर पर आप लोगों को अपनाना चाहिए। स्वास्थ्य ठीक ठाक रहेगा, बहुत अच्छा नहीं कह सकते हैं, और कुछ यानी सामान्य आपका जो स्वास्थ्य है वो सामान्य रहने वाला है। तो इन दो दिनों को अच्छे से व्यतीत करें और विजया एकादशी की तो कथा जरूर सुने, पूजा पाठ जरूर करें और पूरा दिन मन में ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का मन ही मन जप करते रहें। भगवान विष्णु की कृपा आपके ऊपर जरूर होगी। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।